नमस्ते मित्रों, आज बात करेंगे वेदों के महान विद्वान देवों के भी देवर्षि महान गुरु नारद जी महाराज के बारे। इन पाखंडियों ने नारद जी महाराज का नाम लेते ही ऐसी ऐसी कहानियां गढ़ डाली कि वो तो बस एक दूसरे की बुराई करने में लगे रहते थे, वो तो बस एक दूसरे की चुगली खाते रहते थे। नारद जी को जितना बदनाम किया उतना ही सभी ऋषि महात्माओं को बदनाम करने की इन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी। आप महाभारत पढ़ते नहीं हो हिंदुओं, तुम्हारा सर्वनाश नज़दीक है, क्योंकि तुम्हारे पुराण, मैं तो कह रहा हूँ तीन हजार साल से बर्बाद किया जा रहा है तुमको, और तुम पाखंडों में फंसे हुए बस अंधेर नगरीर गपोड़ चंद राजा की तरह जो कहा वो मान लिया। पढ़ो महाभारत के सभा पर्व में क्या लिखा है। हे जन्मेजय, एक दिन उस सभा में महात्मा पांडव अन्यान्य महापुरुषों तथा गंधर्वों आदि के साथ बैठे थे। राजन, उसी समय वेद और उपनिषदों के ज्ञाता महातेजस्वी नारद लोक लोकांतरों में घूमते फिरते उस सभा में आए। देवर्षि लगा है आगे उनके देवर्षि, इतने बड़े महान विद्वान वेदों के उपनिषदों के महाज्ञाता तेजस्वी थे, और इन पाखंडियों ने उनको बस व्याभिचारी बना दिया, धज्जियां उड़ा दी नारद जी महाराज की। देवर्षि थे वो, ऋषि से भी ऊपर, इतनी बड़ी योग्यता थी, पर इन पाखंडियों को तो बस धज्जियां उड़ाने में मजा आता है। और ये हिंदू आंख बंद करके पुराणों को मानते हैं कि गर्व से कहो हम हिंदू हैं, शर्म से कहो तुम हिंदू हो, वेदों की ओर लौटो, सनातन धर्म को मानो। धज्जियां उड़ गई तुम्हारी इन पुराणों से, अब तो वेदों की ओर लौटो, महाभारत पढ़ो, रामायण पढ़ो, उपनिषद पढ़ो, वेद पढ़ो, शास्त्र पढ़ो। क्यों गपोड़ी चंदों की गाथाओं में तुम उलझे पड़े हो? आप स्वयं आगे देखिए। देवर्षि नारद को आया देख राजा युधिष्ठिर ने भाइयों समेत उठकर उन्हें प्रेम, विनय और नम्रता पूर्वक प्रणाम किया। देवर्षि थे और युधिष्ठिर कौन थे आपको पता है? चक्रवर्ती सम्राट थे, पूरे विश्व के राजा होते हुए भी अपने सिंहासन से उठ करके उन्होंने प्रणाम किया। इतनी बड़ी योग्यता थी नारद जी की, पर तुम्हें तो बस गपोड़ी लीला मारनी है। क्या मारी है आपको? ब्रह्मवैवर्त पुराण के ब्रह्मखंड के अध्याय नंबर आठ से देखिए, चौखंबा प्रकाशन आपके सामने प्रमाणित है। ब्रह्मा कहते हैं, हे नारद, अब मेरे शाप के प्रभाव से तुम्हारा तत्व ज्ञान लुप्त हो जाएगा। तुम कामिनी स्त्रियों से क्रीड़ा मर्ग, नारी लोलुप तथा लंपट हो जाओगे। वारे गपोड़ी लालो वाह, आपने तो नारद जी महाराज की धज्जियां उड़वा दी और ब्रह्मा जी के द्वारा। तुम स्त्री यौवना रूप लावण्यवती पचास स्त्रियों के प्राण प्रिय पति होंगे। तुम उनका मन हर कर नित्य उनके साथ क्रीड़ा कौतुक एवं उन्मत्तवत रहोगे। तुम श्रृंगार शास्त्र के ज्ञाता, महाश्रृंगार में निष्णांत, लोलुप नाना प्रकार के श्रृंगार में निपुण, गुरुगण के भी गुरु हो जाओगे। कितनी गजब धज्जियां उड़ाई है नारद जी की कि मतलब बस वो यही काम में लगे रहे। और आप आगे देखिए, तुम इन विलासिनी पचास हजार पचास क्षमा चाहता हूँ, तुम इन विलासिनी पचास पत्नियों के साथ निर्जन वन में एक लाख दिव्य वर्षों तक निवास करोगे। गजब गपोड़े मारे हैं कि एक महात्मा देवर्षि महान ज्ञानवान विद्वान नारद जी महाराज को एक व्याभिचारी बना दिया। एक लाख वर्ष तक बस भोग लीला में फंसा दिया, गपोड़ी लाल की तरह बस मजे लेते रहे, ऐसा बना दिया उनको। शर्म आती है इन पुराणों पर। इन पुराणों को जिसने भी बनाया है वो आपके सनातन धर्म को नष्ट करने की पूरी प्लानिंग रखता था। वो चाहता ही यही था कि ये धर्म नष्ट हो जाए, सारे व्याभिचारी मांसाहारी हो जाए और हंदेर नगरीर गवरगंड राजा की तरह गपोड़ों में फंसा दिया जाए और हम मजे लेते रहें और इनकी पत्नियों के साथ दुष्कर्म करते रहें। ऐसे ऐसे ग्रंथों में लिखा। क्या अब भी इन पुराणों को मानते हो? क्या अब भी आप कहोगे नारद जी तो चुगली करते थे, एक दूसरे की बुराई करते थे? देवर्षि नारद जी को आपने जाना ही कब है? अगर आप जानना चाहते हो तो ऋषि दयानंद जी का सत्यार्थ प्रकाश पढ़ो, ऋग्वेदादि भाष्य भूमिका पढ़ो, जिससे आपको पता चल जाएगा कि ऋषि दयानंद ऋषि दयानंद से भी बड़े महान देवर्षि थे वो, तो इतने महान थे। पर आपको क्या बस धज्जियां उड़ानी है बस। वारे गपोड़ी लालो वाह, अब भी सुधरो तो सुधर जाओ, तुम्हारी मर्जी, नहीं हो तो आपकी इच्छा। ऐसा पुराणों में लिखा, अब भी इन पुराणों को छाती से चिपटाए हुए बैठे हो। हमारा विश्वास नहीं है तो पढ़ के देख लो भाई, आपका अपना यूट्यूब चैनल है। धन्यवाद जी।